जो उस हैवी वेट पे आज खुलते ही हम लोग रिएक्ट कर रहे होंगे। तो एक काम करा जाए, पहले बाकी के स्टॉक्स न्यूज़ पे जाऊँ, उससे पहले इसको एड्रेस कर लिया जाए। कैसे लग रहे हैं नंबर्स?
बहुत ही अच्छे, हमेशा की तरह। प्री टैक्स एक लाख करोड़ का जो बनाया इन्होंने प्रॉफिट। अब इस समय आप देखिए कि ये एनुअलाइज बेसिस में बताया, क्यू फोर के नंबर अगर आप स्टैंड लोन देखें यहाँ पे, तो कंसोलिडेटेड बेसिस पे आमदनी साढ़े दस ग्यारह परसेंट के आसपास बढ़ के आई है, दो लाख चौंसठ हज़ार करोड़। और सपोर्ट कहाँ से मिल रहा है इसमें? ऑयल टू केमिकल बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ थी, बयालीस परसेंट की ग्रोथ, क्योंकि प्राइस बहुत ऊपर थे क्रूड के, तो उसकी वजह से मार्जिन बहुत ज़्यादा इंप्रूव होके आई और वॉल्यूम भी मिला है। के जी डी सिक्स से तीस M M S C M D gas निकल के आ रही है, तो इसीलिए आप एडजस्टेड प्रॉफिट देखेंगे तो उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास बैठता है। ग्रॉस प्रॉफिट तो इक्कीस हज़ार करोड़ के ऊपर निकल गया है। तो ये नंबर बहुत स्ट्रॉन्ग इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि एनुअलाइज बेसिस पे आप देखेंगे तो शायद पहली कंपनी है जिसने दस लाख करोड़ का रेवेन्यू क्लॉक किया चारों क्वार्टर्स का मिला करके, और प्रॉफिट जिसमें प्री टैक्स एक लाख करोड़, अदरवाइज आप देखेंगे तो अस्सी हज़ार करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने क्लॉक किया यहाँ पे। रिटेल ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया है, रिटेल का बिजनेस काफ़ी बढ़ गया है, करीब साढ़े दस ग्यारह परसेंट की ग्रोथ है, टेन पॉइंट सिक्स परसेंट प्रिसाइसली, छिहत्तर हज़ार करोड़ का। एनुअलाइज बेसिस पे रिटेल का अकेले का रेवेन्यू तीन लाख करोड़ के पार जा रहा है ग्रॉस पे, और साढ़े अट्ठारह परसेंट का एबिटा ग्रोथ देखने को मिली है। पाँच सौ बासठ नए स्टोर खोले, तीस करोड़ रजिस्टर्ड ग्राहक हो चुके हैं रिटेल के। तो ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जियो से इसको आप कनेक्ट कर लीजिएगा। कंज्यूमर बिजनेस ने भी बहुत अच्छा किया, कैंपा कोला जिन्होंने लॉन्च किया था, अब उसकी अकेले की आमदनी जो है चार सौ करोड़ की है।
हम्म।
एफएमसीजी बिजनेस जो कि सिर्फ एक साल पुराना है, डेढ़ साल पुराना, बाईस नवंबर को दो हज़ार बाईस नवंबर में ये लॉन्च हुआ था, तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू है और तीस साल पुरानी, कॉन्टेक्स्ट के लिए बता रहा हूँ खाली, इमामी का तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू है। कॉलगेट जो अस्सी साल से काम कर रहे हैं उनका पाँच हज़ार करोड़ का रेवेन्यू साल भर का, यहाँ डेढ़ साल पुरानी कंपनी का तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू है। तो इस तरह की मैसिव ग्रोथ इनके एफएमसीजी बिजनेस से भी आ रही है। मुझे लगता है कि ये बहुत ही शानदार नंबर आप मान के चलिए, और चाहे क्वार्टरली देखिए चाहे एनुअलाइज बेसिस पे देखिए, पहली कंपनी है भारत की जो प्री टैक्स एक लाख करोड़ का प्रॉफिट दिखा रही है।
ये लीजिए भाई, ये है reliance industries के रिजल्ट्स। और इस समय सुबह सुबह जो ताज़ा ब्रोकरेजेस आ गई हैं मेरे पास वो भी बता देता हूँ। बर्नस्टीन आउट परफॉर्म का कॉल 3160 का लक्ष्य, Q4 का बीट एक स्ट्रॉन्ग ईएनपी और O2C ग्रोथ के चलते। मॉर्गन स्टैनले ओवरवेट का कॉल 3046 का लक्ष्य, Q4 की अर्निंग्स एक स्लाइट बीट है हमारे एस्टिमेट से। जेफरीज reliance industries पे कह रहे हैं बाय कॉल 3380 पर शेयर के लक्ष्य हैं।
आ, तमाम इन्होंने अपने भी रैशनल दिए हैं। तो ये हो गए reliance आज। इन्होंने F Y twenty five twenty six का इबीटा फोरकास्ट अब बढ़ा दिया है, तीन परसेंट और एक परसेंट बढ़ा दिया नतीजों के बाद। तो ये है ब्रोकरेज व्यू reliance industries पे। अब देखते हैं दिन के दौरान किस तरह का मूव ये स्टॉक डिलीवर करता है। डायरेक्टर साहब कह रहे हैं डिस्क्लेमर, पर हमने तो कुछ इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग की बात ही नहीं करी। नतीजों का एनालिसिस फिर भी अबेंडेंट प्रिकॉशन के तौर पे भाई जिस चैनल पे ये रिजल्ट्स एनालाइज हुए हैं, ये ध्यान रखिएगा इस चैनल का स्वामित्व प्रबंधन, मैनेजमेंट और कंट्रोल reliance industries के पास है। तो एक बार जरा आप भी रिव्यू कर लीजिएगा नतीजे, उसके बाद कुछ डिसाइड करिएगा। हर्षदा के पास चला जाए, एक्स ऑफ reliance, बाकी के सारे स्टॉक्स इन न्यूज। हर्षदा कौन कौन से?
आज महिंद्रा लॉजिस्टिक्स रेडार पर रखेंगे, जहां पर हमने देखा रेवेन्यू में करीब चौदह परसेंट तक का इजाफा आया है। फोर्टीन फिफ्टी करोड़ का ये फिगर है, लेकिन लॉस कंपनी ने पोस्ट किया है। लॉस आया करीब बारह करोड़ का। एबिटा में भी हम देख रहे हैं ग्यारह परसेंट तक की गिरावट है, छप्पन करोड़ के आसपास तक का एबिटा। मार्जिन पाँच परसेंट से घटकर चार परसेंट के नीचे आए हैं, तो प्रेशर देखने को मिला है। आ, ये सप्लाई चेन के बिजनेस में एबिटा लॉस दरअसल बढ़ रहा है और वो एक ड्रैगर साबित हो रहा है। तेजस नेटवर्क दूसरी तरफ लॉस से अब मुनाफा कमाने लगी है, तो Q4 में कंपनी ने मुनाफा पेश किया है करीब एक सौ सैंतालीस करोड़ का versus a loss of nearly eleven and half crore. Revenue बढ़कर आया है तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस करोड़ के आसपास। इबिटा लॉस जो पिछले क्वार्टर पिछले साल इसी तिमाही में आठ करोड़ का था, इबिटा प्रॉफिट है तीन सौ छह करोड़ का और मार्जिन्स जो है वो करीब करीब तेईस परसेंट के आसपास आए हैं। नतीजे अच्छे हैं तेजस के। रैलिस इंडिया का लॉस घटा है तो वो एक अच्छी चीज है। अभी भी लॉस कंपनी पेश कर रही है, लेकिन 69 करोड़ के घाटे के सामने लॉस आया है अब 21 करोड़ का। रेवेन्यू हालांकि दबाव में है 16 परसेंट, इबिटा लेवल पर 6 करोड़ का मुनाफा वर्सेस 64 करोड़ का लॉस। तो यहाँ पर थोड़ी सी कोशिश हो रही है इंप्रूवमेंट दिखाने की। केसोराम के केस में भी हम देख रहे हैं लॉस बढ़ गया है, 26 करोड़ का लॉस था पिछले साल इस तिमाही में, 244 करोड़ पर आया है। इबिटा लेवल पर 29 परसेंट की गिरावट, मार्जिन 10 परसेंट के 7 परसेंट पर रह गए। रेवेन्यू महज डेढ़ परसेंट बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, तो यहाँ पर नतीजों में प्रेशर साफ देखने को मिला है। अच्छा, आज दूसरे स्टॉक्स जो रेडार पर रहेंगे उसमें आप पेटीएम ध्यान रखिएगा।